वाट आ मैच दोस्तों क्या मैच था मैच नमबर टैन आईपेल 2020 और आर्सीबी वर्सेस मुंबई सर्मा जी के बेटे और सर्मा जी के दामात के बीच यह बहुत बहतरीन मुकाबला रहा और सुपर उबर तक ही मुकाबला गया और आज केस वीडियो में हम बात करने वाले हैं मैच के रिव्यू की दोस्तों मैं हूँ आपका दोस्त और होस्त रजाश शर्मा और आप सभी का बहुत-बहुत स्वागा दा सिल्वर करकेट यूट्यूब चैनल पर दोस्तों चलिए शुरू करते हैं दोस्तों क्या मुकाबला रहा विराट कोली एंड कंपनी ने 201 रन ब बहुत कम देखने को मिलता है कि विराट कोली लगतार तीन मैचिस में फॉर्म उनका आनी पा रहा है तो ठीक है कोई दिक्कत नहीं हो सकता आने वाले मैचिस में अच्छा कमबेक करें पर मोस्त इंपोर्टन होता है कि टीम जीतना चाहिए तो वही हुआ लास्ट में 201 रन RCB इन बोट पर लगा है उसके बाद जब Mumbai Indians की बैटिंग आई तो शुरुआत इतनी अच्छी नहीं रही Mumbai Indians की रोही शर्मा बहुत जल्दी आउट हो गा है उसके बाद फिर इशान किसन क्या बात है आर इशान किसन क्लैप तो बनती है इशान किसन के लिए बहुत अच्छी प मैच भी शायद नहीं देखा था क्योंकि फिर मैं कुछ काम में लग गया था जब मेरे दोस्का फोन आया 15 बात कि भाई मैं टाई हो गया है तो मैं कोच सर्प्राइस था और इतना शॉक्ट था कि यह कैसे हो सकता है चौवीज में असी बना डाले यार मुला पोलाड और इस बन सकते हैं तो बहुत अच्छा मैच रहा और इसके बात हम फिर सुपरोवर की बात करें तो सुपरोवर में मुंबई इंडियन्स ज्यादा बड़ा स्कोनी बना पाई क्योंकि सामने जो बॉलर थे वो थे नवदीव सैनी और नवदीव सैनी ने बहुत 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 करन पोलाड और हर्दिक पंडिया के सामने इस तरीके की जो उन्हों ने बॉलिंग करी बहुत अच्छा लगा देखके और इंडियन बॉलिंग Innitian क्रिकेट की जो बॉलिंग उसका फ्यूचर जो है बहुत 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 अच्छा लगा मुझ़ क्यों मुझे क्योंकि四s बुम्रा ने तो ये काफी बार इंडियन टीम के लिए और मुंबे इंडियन के लिए किया है सूपर उबर काफी मैच इंडिया को और मुंबे इंडियन को जिता है पर जिस तरीके से नफदीव सैनी ने बॉलिंग करी मज़ा आ गया और बहुत अच्छा लगा और फिर जब RCB बैटिंग करने आई तो बुम्रा ने लगभख साथ या आठरन जो बनाने थे RCB को वो लगभख डिफेंड कर दिये थे जिस तरीके से बुम्रा ने बॉलिंग करी वो जो एक चौका लगा जो की एवी डिवलियर्स ने मार दिया था वो मैच भही से पलट गया बाकी लास्ट बॉल तक कोई नहीं कह सकता था कि अभी भी मुंबई जी सकती है या RCB जी सकती है एक बॉल में एक रन चाहिए थे विराट कोली स्ट्राइक पर थे और चौका मार के विराट कोली ने वो मैच जिता दिया तो वो काफी शांदार मैच रहा टीम चाहे कोई भी जीते RCB या मुंबई पर पर जो दर्शक है उनको इंटर्टेनमेंट बहुत अच्छा मिला और इसलिए IPL इतनी लोगप्री है अगर हम बात करते हैं कि आल ओवर वर्ल्ड में जो T20 लीग होती सबसे फेमस लीग है IPL इसलिए ही यह फेमस है क्योंकि इस तरीके के जब गेम्स देखने को मिलते हैं तो बड़ा मज़ा आता है दर्शकों को भी और इंटर्टेनमेंट होता है और काफी उन्जॉए हमारे जो क्रिकेट फैंस है जो क्रिकेट देखना पसंद करते हैं वो काफी उन्जॉए करते हैं तो बहुत अच्छा लगा और अभी तो यह दसवाई मैश था और आने वाले अभी काफी मैश अभी बाकी है पूरो अक्टूवर का महीना अभी बाकी है तो और ऐसे बहुत रोमांचिक मुकाबले हमें अभी देखने को मिलने वाले हैं IPL 2020 में तो दोस्तों कल का मैश बड़ा शानदार था और RCB ने अपना तीसरा मुकाबला खेला और तीन मैसे दो मुकाबले अभी RCB ने जीत लिये हैं तो अच्छा लगा RCB के लिए भी क्योंकि Mumbai Indians एक ऐसी टीम है जो अभी हार जरूर रही है पर बाद में वो comeback करना जानती है और वो qualify करना जानती है क्योंकि ये पिछले को seasons में Mumbai Indians ने किया है तो Mumbai की कोई दिक्कत नहीं पर RCB का जीतना काफी अच्छा लगा मुझे और RCB के लिए काफी अच्छा भी लगा और अगर हम बात करें इशान किसन की बहुत बढ़िया इशान किसन भाई बहुत बढ़िया एक नंबर पारिया आपने खेली है और बहुत बुरा भी लगा आपके लिए क्योंकि 99 पे आप आउट हो गए बहुत अच्छी performance आपने की है और हम उमीद करेंगे कि आने वाले जो मैचे से Mumbai Indians के उसमें आप Mumbai के लिए और भी अच्छा करें हलाकि मैच Mumbai Indians हारगी पर इशान किशन ने पूरे इंडियन क्रिकेट फैंस का दिल जीत लिया और फिर रही बात पोलाट की तो पोलाट तो फिर हैं हिटर और अच्छी बैटिंग उन्होंने करी जिस तरीके से अगर मैं बात करूँ पहले 11 बॉल में उन्होंने सर्फ लोगों ने यह मैच और आप मेंसे काफी लोगों ने इंजोए किया होगा तो अब RCB को अपना चौथा मुकाबला जो है राजयस्तान रोयलिस कि खिलाफ को तीन अक्तूबर को खेला जाएगा तो राजस्थान रॉल्स के साथ भी मुकाबला काफी तक करका होगा तो देखते हैं दोस्तों किस तरीके से आरसे भी अपना खेल आगे बढ़ाती है पर जिस तरीके से उन्होंने कल परफॉर्म किया बहुत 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 अच्छा लगए क्योंकि जिस तरीके से वो दूसरा मुकाबला हा रही थी तो उतना ही अच्छा उन्होंने comeback भी किया है तो जिस तरीके से changes भी मुझे अच्छे लगे डेल स्टेन और उमेश आदब को बिठा के आपने इसरू उड़ाना और Adam Zemba को मौका दिया तो अच्छी balling उन्होंने भी करी है वो लास्ट के जो overs थे चार over वोर में थोड़ी से पटाई हुई है अब पटाई तो दोस्तों होगी क्योंकि T20 मुकाबला है और फिर ballers की तो पटाई बहेंकर होती है T20 T20 में जैसा हम सभी जानते हैं पर जिस तरीके की balling उन्होंने स्टार्टिंग में करी है ठीक ता मलब उमेश और डेल स्टेन से देख पाई है तो प्लीज आप क्या कर रहे है भी तक TV चालू करिए और वो हाइलाइट देखिए उस मैच का बहुत बहुत अच्छा मैच हुआ था तो दोस्तों कैसी लगी आपको ये वीडियो प्लीज मुझे कमेंट्स में बताईए और अगर अच्छी वीडियो में जैहिंद वंदे मातरम इस्टे होम इस्टे सेफ और घर से बाहर तभी निकले जब आपको कुछ जरूरी काम हो बेमतलम में घूमे नहीं बाहर दोस्तों थेंक यू